हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से ग्रो करते होंगे। YouTube channel smart fish farming में आप सभी का स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, जैसा कि आप सभी को याद होगा, मैंने दो तीन दिन पहले hybrid कतला से रिलेटेड एक वीडियो क्रिएट किया था, जिसने जिस पे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, बहुत अच्छा व्यूज आया। तो किसान भाइयों, उसमें मैंने hybrid कतला के बारे में बहुत सारी बातें बताई। उसके बाद भी मेरे पास बहुत सारे ऐसे किसानों का मन कॉल आया कि जो hybrid कतला का सीड लेना चाहते थे, लेना चाहते हैं। यहाँ तक कि इतने बड़े-बड़े किसानों का फ़ोन आया कि अब विश्वास नहीं होता है कि जो 200 प्लस, जो 200-250 एकड़ में फार्मिंग करते हैं, जो जहाँ पे मछली का हब माना जाता है आंध्र प्रदेश, वहाँ तक लोगों का फ़ोन आया कि इस समय 200 एकड़ में फार्मिंग करता हूँ और मुझे hybrid कतला का सीड चाहिए। तो किसान भाइयों, आ, लगता है मुझे आप लोगों ने वो वीडियो आ, पूरा नहीं देखा है, तो उसी को देखते हुए आज मैं फिर hybrid कतला से रिलेटेड एक आप लोग को बहुत ही इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। ये वीडियो सभी मत्स्य पालकों को देखना चाहिए, जो Machli_Palan नहीं करते हैं, करना चाहते हैं, उन्हें भी देखना चाहिए, 100% देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में जो मैं इन्फॉर्मेशन दूंगा वो आपको कहीं ना कहीं चौंका सकता है। तो किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको वीडियो के माध्यम से Machli_Palan से संबंधित इसी तरह नई-नई जानकारियां आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। चैनल के एक छोटे से इंट्रो के बाद फिर आपको हम डिटेल से hybrid कतला के बारे में एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं, जिससे कि हमारे सभी किसान भाइयों की आंखें खुल जाएं, उन्हें वो धोखाधड़ी के शिकार ना हो। तो किसान भाई, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे आपको एक चौंकाने वाला इन्फॉर्मेशन देते हैं। आप लोगों ने देखा होगा एक मछली ट्रेंडिंग में चल रही, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, hybrid कतला, hybrid कतला। सभी किसान भाइयों को hybrid कतला चाहिए, और वो, वो कतला चाहिए जो छः महीने में छः के जी की होगी। छः महीने में 600 ग्राम की तो नहीं हो रही है, लेकिन छः महीने में छः के जी की होने वाली hybrid कतला सभी को चाहिए। तो किसान भाइयों, आपको मैं बता दूं, ये जो भ्रम फैलाया जा रहा है कि hybrid कतला hybrid कतला hybrid कतला असल में होती ही नहीं है। आप पूरे गूगल को खंगाल डालिए, पूरे विकिपीडिया पे देख लीजिए, कहीं भी देख लीजिए, बड़े-बड़े हैचरियों में चले जाइए, कोई जो कह देगा कि हाँ हमारे पास hybrid कतला का सीड है। यहाँ तक कि मेरे पास तीन चार ऐसे कस्टमर्स किसान भाई का फ़ोन आया जो आंध्रा से बिलोंग करते हैं, आंध्रा में Machli_Palan करते हैं। अब वो भी इतना ज़्यादा करते हैं, इतने ज़्यादा एरिया में करते हैं कि यहाँ, यहाँ तक तो हम लोग के क्षेत्र में बहुत ही गिने चुने ही ऐसे फार्मिंग होंगे जो उतने बड़े लैंड में Machli_Palan करते हैं। तो उनकी लैंड थी 200 एकड़ प्लस, 250 एकड़, 250 एकड़। मेरे पास किसान भाई का एक किसान भाई का फ़ोन आया जिनके पास 200 एकड़ के 200 एकड़ में Machli_Palan करते हैं। उन्होंने मुझसे बोला आंध्रा करके, sir I want to hybrid katla seed, मुझे hybrid कतला की बच्चे चाहिए, मेरे पूरे आंध्रा में नहीं मिल रहा है। तो सोचिए, जो आंध्रा Machli_Palan में एक हब माना जाता है, जैसे IT में बैंगलोर हब माना जाता है, वैसे Machli_Palan में आंध्र प्रदेश हब माना जाता है। इंडिया की ऐसी कोई भी फिश मार्केट नहीं होगी जहां पे आंध्रा की मछलियां ना बिकती होंगी। सारा आविष्कार वहीं से, सारी टेक्नोलॉजी उधर से, पुराने फार्मर वहीं से, सारी चीज़ें वहीं से, बड़े-बड़े फार्मर वहीं से, प्रोडक्शन ज़्यादा वहीं से, फिश प्रोडक्शन कास्ट सबसे कम वहीं से, सारी चीज़ें वहीं से, लेकिन वहाँ पे hybrid कतला का सीड नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि hybrid कतला का सीड होता ही नहीं है। बहुत सारे लोगों को आ, ये बुरा लगता होगा कि जो भ्रामक भ्रम फैला करके किसान भाइयों को hybrid कतला hybrid कतला कह करके अपना सीड बेचना चाहते होंगे, वो लोग हमें गालियाँ देते होंगे, वो लोग कमेंट करेंगे कि लेक्चर ज़्यादा देते हो। मैं दूंगा, अगर मेरे लेक्चर देने से बहुत सारे किसान भाई अगर ठगी के शिकार से बच जाते हैं तो मैं लेक्चर दूंगा, एक बार नहीं हजार बार दूंगा। तो किसान भाइयों, आप लोग कान खोल के सुन लीजिए, अगर कोई कहता है कि hybrid कतला का सीड चाहिए तो कंटेक्ट करें, तो hybrid कतला का सीड नहीं होता है, आपको वही कतला दी जाएंगी, कोई नया कतला नहीं दी जाएगी। hybrid कतला जो न्यू स्ट्रेन है लोग बोला जा रहा है, वो कहीं नहीं है। एक वायरल वीडियो है, अब ये वीडियो कहाँ से वायरल हुआ, यूपी से हुआ, बिहार से हुआ, इधर ही से हुआ होगा, मैं तो जानता हूँ कि कन्फर्म है इसी बेल्ट से हुआ होगा, उत्तर भारत से ही हुआ होगा, लेकिन वायरल हुआ है। और वो hybrid कतला आप देखेंगे तो एक दो साल पहले hybrid कतला नहीं थी। अमूर कार्प, जयंती रोहू, ब्लैक कार्प, ये सारी मछलियाँ बहुत पहले से, आप चार साल पहले जा कर के देखेंगे तो भी बंगाल में, उड़ीसा में और आंध्रा वगैरह में जयंती रोहू अमूर कार्प का पालन किया जाता है। लेकिन आ, कुछ हमें लगता है कुछ महीनों से, कुछ चंद दिनों से एक hybrid कतला मार्केट में आ गई। तो hybrid कतला नहीं होता। देखिए एक चीज़ आपको बता दें, जिस मछली के ब्रूडर यानी कि माता पिता का साइज अगर बेस्ट होता ना, थ्री के जी या थ्री के जी प्लस होता है, चार के जी पाँच के जी होता है, तो उसके जो बच्चे होते हैं, <coughs> उस मछली का जो ब्रीडिंग कराया जाता है, उसके जो बच्चे होते हैं ना, उनकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है, बेटर देन वन के जी या वन पॉइंट फाइव के जी के ब्रूडर से। तो लेकिन उतने बड़े मछली का ब्रीडिंग नहीं कराया जाता है, क्योंकि मछली जब बहुत ज़्यादा बड़े हो जाती है तो उसके पेट में चर्बी हो जाता है, और जब उसके पेट में चर्बी हो जाता है तो अंडे उतनी मात्रा में नहीं निकलते हैं। ये आप कहीं पे भी जा करके पता कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट करेक्ट इन्फॉर्मेशन है। तो अगर कोई आपसे कहता है कि hybrid कतला का सीड हमारे पास है, आप ले लीजिए, तो आपको चूतिया बना रहा है, वहाँ पे आप ठगी के शिकार हो सकते हैं। जो कतला आपको पुरानी कतला दो रुपये पीस मिलेगी, उसी कतला को छांट करके आपको पाँच रुपये पीस दे दिया जाएगा। हालांकि जयंती रोहू, अमूर कार्प, ब्लैक कार्प, ये सारी मछलियाँ होती हैं, गिफ्ट तिलापिया, ये सारी मछलियाँ होती हैं। कुछ दिन बाद ऐसा वीडियो वायरल हो जाएगा hybrid hybrid ग्रास कार्प, है ना। अगर हम भी कहते हैं कि हमसे आप hybrid कतला ले लीजिए, तो आप हमें भी कहिए कि hybrid कतला नहीं होती है। पूरे बंगाल में आपको नहीं मिलेगी, पूरे आंध्रा में नहीं मिलेंगी। वो भाई साहब जो आंध्रा वाले हमारे पास फ़ोन करके बोले थे कि हमें hybrid कतला का सीड चाहिए, तो उन्होंने हमसे बोला कि हमें लगता है कि वहाँ पे जो यूपी बिहार है वहाँ पे न्यू स्ट्रेन आई है, वहाँ पे डेवलप किया गया है hybrid कतला को। नहीं तो वो ऐसा फार्मर्स नहीं बोलता जो 200-250 एकड़ में फार्मिंग करता है, वो ऐसा नहीं बोलेगा, क्योंकि उन्हें लगा, उन्होंने बोला कि हमें लगा कि वहाँ पे वो डेवलप किया गया hybrid कतला, क्योंकि मैंने जितनी सारी वीडियो देखी है hybrid कतला का, वो उधर का ही है। और एक चीज़ और आपको मैं इन्फॉर्मेशन बता दूं, जितनी अच्छी चैनलें हैं, जो अच्छे फार्मर हैं, जो बढ़िया करेक्टली इन्फॉर्मेशन देते हैं, उनके चैनल पे आप hybrid कतला नहीं पाएंगे। मैंने भी पीछे वीडियो बनाया था कि hybrid कतला का पालन कैसे वगैरह करें। लोग hybrid कतला का सीड मांग रहे हैं कमेंट करके, और मैंने बताया है उसी वीडियो में बताया, पूरा वीडियो देखिए कि hybrid कतला नहीं होती है, नहीं होती है तो नहीं होती है, नहीं है। अब आगे आ जाए उसकी तो बात अलग है, है ना। तो किसान भाइयों समझ जाइए, इस समय किसानों को लूटा जा रहा है, कहीं पे सीड के नाम से, कहीं पे फीड के नाम पे, कहीं पे मेडिसिन के नाम पे, हर नाम से, कहीं पे hybrid कतला, कहीं पे कॉमन कार्प को अमूर कार्प बना दिया जा रहा है, रोहू को जयंती रोहू बना दिया जा रहा है, तिलापिया को मोनोसेक्स तिलापिया बना दिया जा रहा है। ले जाइए, ये ब्रीडिंग नहीं होगा, जाने के बाद छः महीने बाद ब्रीडिंग हो जा रही है। तो लोगों से कहा जा रहा है कि हो सकता है आपका कहीं से आ गई होंगी, है ना। तो ऐसा है। तो किसान भाइयों, आप समझ जाइए कि ऐसी कोई hybrid कतला नहीं है। अगर आप नहीं समझेंगे, इस बार भी जितना बार हमारे पास hybrid कतला का सीड का मांग आएगा, मैं उतना बार वीडियो बनाऊंगा, उतना बार लेक्चर दूंगा। और अपने किसान भाइयों को जो हमारे चैनल से जुड़े हैं, जो हमारे दर्शक हैं, जो हमें हमारे चैनल को देखते हैं, हमारे वीडियो को पसंद करते हैं, मैं उन्हें हंड्रेड परसेंट इन्फॉर्म करूंगा कि hybrid कतला कोई होती नहीं है। अगर कोई बोलते मेरे पास दोनों सीड है, hybrid कतला भी है, नॉर्मल कतला भी है, आप बोलिए हमें मुझे नॉर्मल कतला ही चाहिए, बस आप बता दीजिए ब्रूडर कैसे थे, एक के जी के ब्रूडर थे कि ढाई के जी के ब्रूडर थे। अगर वो बोले कि ये एक के जी वाला ब्रूडर है, ढाई के जी वाला ब्रूडर है, आप बोलिए मुझे ढाई के जी वाले ब्रूडर की सीड चाहिए। तो किसान भाइयों, आशा करते हैं कि ये वीडियो देख करके आपका दिमाग खुल गया होगा कि hybrid कतला नहीं होती है, है ना। तो किसान भाइयों, आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमें सपोर्ट करें। जब हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, हमें सपोर्ट करेंगे, तो हमें एक नई कॉन्फिडेंस आएगी, हमारे अंदर एक नई एनर्जी आएगी, जिसलिए जिसके तहत हम आप सबको Machli_Palan से रिलेटेड और शोध करके और रिसर्च करके और भी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करते रहेंगे, जिसके जिससे थ्रू आपका जो नॉलेज है वो डे बाय डे गेन करता जाएगा। और किसान भाइयों, अगर आप Machli_Palan की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्प्ले के बगल में मिल जाएगा, हम आपको बता भी देते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है six three eight six zero eight two seven zero four, यानी हिंदी में तिरसठ छियासी जीरो बयासी सात सौ चार। तो किसान भाइयों, अभी के लिए आपसे विदा लेते हैं। कल एक Machli_Palan से रिलेटेड इसी तरीके का नया जानकारी लेकर के आप सबके सामने फिर उपस्थित होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।